हेलो एप्रिबन आगए इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप कैसे डामन्ड वाला एपसे अपने बैंक अकाउट में पैसों को बिद्राव कर सकते हो तो अगर आपको भी जानना है तो इस वीडियो में अंड तक बने रहे ना चलिए वीडियो को शुरू करते हैं तो सबसे पहले तो आपको डायमंड बला है आप उपन करना है यहांड जैसा कि अभी आप लोग देख सकते हो मेरे पास प्रॉक्षन आपर 80,000 के असपास कोईन्स हैं तो अब मैं यहांपर 7,000 कोईन्स को यहांपर बिद्रा करके दिखाने वाला हूँ यानि कि 5 शुरूपै आपको बिद्रा करके दिखाने वाला हूँ तो करना गया है आपको से पहले यहांपर 5 आइकन्स मिल रहे होंगे बॉटम में आपको एक आइकन मिलेगा सेकेंड नमबर पर रिबॉड बाला इस पर क्लिक कर देंगे आपके सामने यह वाला एंटरिपेस आजाएगा यहांसे आप लोग गूगल प्लेश टूर का रेडियम कोड ले सकते हो एंड नीचे आपको पेटियम गैस का ओप्सन मिल रहा होगा लेकिन टैंसल लेनी की कोई जरूरत नहीं है अगर आपके पास पेटियम नहीं है फिर भी आप लोग यहांसे बिद्रॉक कर पाओगे करने बाला हूँ तो चलिए मैं यहां पर अपने पेटियम में आ जाता हूँ एंड यहांसे यूपी आइडि को कॉपी करके वाँपर पेश्ट कर दूँगा यूपी आइडि पेश्ट कर देने के बाद नीचे आपको एक सब्मिट बाला बटन मिल जाएगा इस पर क्लिक कर देंगे एंड थोड़ा प्रोसेसिंग होगा प्रोसेसिंग होने के बाद आपके सामने कुछ एक नया इंटरफेस आ जाएगा आप लोग देख सकते हैं हमारे समने इस तरह का लिख के आ चुका है और हमारे 60,000 कोयन से यहाँ पर कट चुके हैं चलिए एक बार हम याँ पर हिस्टरी में भी आ कर देख लेते हैं तो अभी आप लोग देख पाएंगी कि यहाँ पर मुझे यहाँ पर पेंडिंग दिखा रहा है कि 500 का पेटियम कैस अभी पेंडिंग में है यानि कि यह पूरी तरह से अभी complete नहीं हुआ है payout यानि कि हमारे bank account में भी नहीं पहुंचे होंगी जब यहाँ पर completed लिख कर आ जा आ गया है और डामेंड बाला से भी message आ गया है कि मेरे 500 रुपए बेश दिए गए चलिए एक बार मैं डामेंड बाला में चेक करता हूं तो डामेंड बाला की transaction इस्ट्री में आप लोग देख पा रहे होंगे कि 500 रुपए पे कर दिए गए चलिए अब मैं आपको पेटियम आप को भी open करके यहाँ पर चेक करके दिखा देता हूं तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हूं मेरी balance इस्ट्री में एक बच के 9 मिनट पर यहाँ पर 500 रुपए रिशीव हो चुके हैं तो दोस्तो इस तरह से आप लोग भी डामेंड बाला एप से अपने पेटियम या फ फुल रही होगी अगर सच में तो लाइक और सब्सक्राइब बटन को दबाना मत भूलिएगा